Hello friends, I am doctor Pankaj. देखिए, लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो डाली थी कि भाई जो जेआर जो होता है उसकी ड्यूटीज़ क्या होती हैं। तो वो जो लास्ट वीडियो थी उसमें हमने सारे डिपार्टमेंट्स को डिस्कस नहीं किया था, हमने केवल इमरजेंसी को देखा था। तो इस वीडियो में हम बाकी के जो बच्चे डिपार्टमेंट्स हैं ना उनको डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल पर डिफरेंट डिफरेंट प्लेलिस्ट हैं, आप लोग प्लीज़ उनको जाके एक बार देखिए तो आपके काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट uh, हमारा एक फेसबुक ग्रुप भी है जो कि NEET UG गुरु के नाम से है, अगर आप चाहें तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं for late for latest information and MCQs. तो देखिए, लास्ट जो वीडियो था उसमें हमने ड्यूटीज़ जो डिस्कस किए थे वो किए थे इमरजेंसी मेडिसिन के। ओके, अब इस वीडियो में हम देखते हैं वन बाय वन के बाकी जो डिपार्टमेंट होते हैं। तो इमरजेंसी मेडिसिन के अलावा हर एक मेडिकल कॉलेज या हॉस्पिटल में डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं, जिसमें इंपॉर्टेंट है medicine, surgery, obstetrics and gynaecology, paediatrics, orthopaedics और उसके अलावा एनेस्थीसिया, रेडियोलॉजी, रेडियोथेरेपी, पैथोलॉजी और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, उनको हम लोग एक एक करके देखेंगे। तो इस वीडियो में हम एक एक करके सबको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन। तो डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन जो होता है उसमें बेसिकली उन उस उस डिपार्टमेंट में तीन मेन सेगमेंट होते हैं। एक तो होता है कि मेडिसिन का वार्ड, तो वार्ड क्या होता है, एक होता है ओपीडी और एक होता है इमरजेंसी। तो देखिए ओपीडी क्या होती है, ओपीडी वो जगह होती है जहाँ पे कि हम लोग आउटडोर में पेशेंट को देखते हैं। सपोज कि आपको कभी बुखार हुआ होगा तो आप अगर सरकारी अस्पताल में या मेडिकल कॉलेज में गए तो सबसे पहले वो आपको ओपीडी का एक पर्चा कटवाना होता है और ओपीडी में डॉक्टर्स बैठे होते हैं, उनको जाके आपको दिखाना होता है। तो ज़्यादातर केसेस में जो वहीं पे दवाइयाँ लिख दी जाती हैं और मरीज़ घर चला जाता है। पर कुछ बहुत ही बीमार पेशेंट होते हैं जिनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है, जैसे किसी को बहुत सीवियर फीवर है, डायरिया है, डॉक्टर को लगता है कि वो घर पे ठीक नहीं हो पाएगा, तो उसको हम लोग एडमिट कर लेते हैं कहाँ पे, वार्ड के अंदर। तो वार्ड में जो है मरीज़ जो है बेड होते हैं और वहाँ पे वार्ड में मरीज़ एडमिट रहता है। तो और एक और नेक्स्ट होता है इमरजेंसी। ओके, तो इमरजेंसी भी क्या होता है कि मेडिकल कॉलेज या हॉस्पिटल में इमरजेंसी भी चलती है। तो देखिए कुछ बड़े बड़े हॉस्पिटल्स जो होते हैं उनमें तो इमरजेंसी मेडिसिन अलग से डिपार्टमेंट होता है, कुछ और हॉस्पिटल में या कुछ और कुछ कुछ मेडिकल कॉलेजेस में इमरजेंसी जो क्या होती है ना अलग से नहीं होती, मेडिसिन वाले ही इमरजेंसी को संभालते हैं। उसमें होता क्या है कि सपोज करो एक मेडिकल कॉलेज में एक मेडिसिन डिपार्टमेंट में छः यूनिट हैं। ओके, छः यूनिट का मतलब क्या होता है कि छः प्रोफेसर्स होते हैं या छः एसोसिएट प्रोफेसर होते हैं, हर एक का एक एक दिन होता है। तो वो उसमें फिर ड्यूटी डिवाइड की जाती हैं। जैसे कि अगर महीने में छः दिन हो गए, मतलब कि ऐसे महीने सॉरी हफ्ते में सात दिन होते हैं, तो मंडे टू सैटरडे इसमें हर एक एक दिन एक एक यूनिट को दे दिया जाएगा और संडे को भी रोटेशन वाइज रोटेशन वाइज एक एक यूनिट को दे दिया जाता है। तो उन उन कॉलेजेस में इमरजेंसी भी मेडिसिन के अंदर में ही आती है। ओके, अब देखो नेक्स्ट क्या है कि अब हम इसमें एक एक करके देखते हैं कि भाई वार्ड में क्या होता है, वार्ड में जेआर को क्या ड्यूटी करनी पड़ती है। तो वार्ड में जो बेसिकली जो ड्यूटी होती है सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं राउंड्स। जब भी सुबह होती है, जैसे कि किसी किसी हॉस्पिटल का अलग अलग होता है, जैसे ज़्यादातर जो राउंड्स होते हैं वो सुबह आठ से लेकर नौ के बीच में शुरू होते हैं। तो भाई राउंड्स में होता क्या है, राउंड्स में देखो आप जो जेआर होता है ना उसको सीनियर्स के साथ हर एक पेशेंट को जो बेड पे है, एडमिट जो है पेशेंट, उसको अपने बेड पे उसको एक एक करके देखना होता है। तो वो जो राउंड्स होते हैं उसमें सबसे सीनियर प्रोफेसर होता है, अगर अगर प्रोफेसर नहीं है तो एसोसिएट प्रोफेसर होगा, नहीं तो असिस्टेंट प्रोफेसर होगा। ओके, और इन सब के साथ क्या होगा, एसआर होंगे और कुछ पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स भी होंगे अगर उस कॉलेज में पीजी होती है तो, और उनके साथ रहेगा जेआर, जेआर रहेगा और इंटर्न्स रहेंगे। तो राउंड्स पे क्या होता है कि राउंड्स पे हम अपने सीनियर डॉक्टर्स की जो टीम है उनके साथ जाते हैं और ईच एंड एवरी पेशेंट को हम लोग एग्जामिन करते हैं, मतलब देखते हैं कि भी उस उ, उस जो पेशेंट का इलाज ठीक चल रहा है कि नहीं, अगर ठीक चल रहा है तो वो इंप्रूव हो रहा है कि नहीं, अगर इंप्रूव नहीं हो रहा तो क्या दिक्कत है, उसका ट्रीटमेंट कैसे चेंज करना है। तो ये सब जो हमारे जो सीनियर जो प्रोफेसर या असिस्टेंट प्रोफेसर या एसोसिएट प्रोफेसर होते हैं वो लोग हमको समझाते हैं कि बेटा इसको ये कर देना, इस पेशेंट को ये दवाई चेंज कर देना, या जो भी है किसी पेशेंट का ब्लड ड्रॉ करना होता है वो बोल के जाते हैं, किसी पेशेंट का कोई कुछ कैथेटर लगाना है, ठीक है, फॉलीज लगाना है, ये सब बोल के जाते हैं। तो वो जो भी इंस्ट्रक्शन देते हैं वो हम लोग को फॉलो करने होते हैं। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि प्रोफेसर्स या सीनियर, चाहे वो प्रोफेसर हो, एसआर हो, असिस्टेंट प्रोफेसर हो, कुछ भी हो, वो जो भी बोल के जाता है उनको एक प्रॉपर नोट्स होता है, एक फाइल होती है पेशेंट की जिसमें नोट्स डालने होते हैं कि भाई आज राउंड पे क्या क्या हुआ, उस पेशेंट का बीपी पल्स कितना था, डॉक-, सीनियर डॉक्टर क्या बोल के गए, क्या हमको करना है। उसके बाद अगर वो कुछ भी बोल के गए, कोई प्रोसीजर बोल के गए, जैसे कि बोले कि बेटा इस पेशेंट का ब्लड द्वारा से एग्जामिनेशन के लिए भेज देना, तो उस पेशेंट का ब्लड ड्रॉ करना होगा। ओके, उसके बाद हो सकता है वो बोल के जाए किसी पेशेंट को कैथेटर लगाना है, उसको कैथेटर लगा लो, किसी पेशेंट का एसाइटिक टैप करना है तो उसकी एसाइटिक टैपिंग कर दो। तो ये सारी चीज़ें सारी करनी होती हैं। और सबसे important paper work. Paper work में जेआर को क्या करना होता है कि देखो जब पेशेंट किसी वार्ड में एडमिट होता है ना तो वहाँ पे उसका एडमिशन के पेपर बनते हैं, तो वो सारा का सारा काम किसका होता है, वो सारी फाइल भरना, पेशेंट की हिस्ट्री लेना, सब जेआर का काम होता है। डेली के नोट्स डालना भी जेआर का काम है। ओके, और इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जब पेशेंट ठीक हो जाता है, देखो अगर पेशेंट वार्ड में है तो या तो वो फिट हो जाएगा, ओके, अगर फिट नहीं होगा तो हो सकता है वो उसकी डेथ भी हो जाए। तो किसी भी केस में उसके पेपर तैयार किए जाते हैं। अगर पेशेंट फिट है तो डेथ, सॉरी, अगर पेशेंट फिट है तो उसका डिस्चार्ज किया जाता है, डिस्चार्ज सर्टिफिकेट बनता है, और अगर उसकी डेथ होती है तो डेथ सर्टिफिकेट। तो सारे के सारा पूरा पेपर वर्क कि जब वो पेशेंट वार्ड में एडमिट था उसका क्या ट्रीटमेंट चला, उसको क्या क्या दवाइयाँ दी गई, उसका जो कोर्स है कैसा रहा, वो वो इम्प्रूव किया या बेकार हुआ, इस सब का सब नोट करना जेआर का काम होता है। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट बात है कि देखो किसी किसी मेडिकल कॉलेज में पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट होते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट का मतलब ऐसे स्टूडेंट जो एमडी करते हैं मेडिसिन में। तो अगर आपके, आप जिस कॉलेज में जेआरशिप कर रहे हैं, अगर वहाँ पीजी स्टूडेंट्स हैं तो वहाँ क्या होता है ना कि जेआर का काम ना काफ़ी कम हेक्टिक हो जाता है। मतलब कि कुछ काम जो होता है पीजी स्टूडेंट्स जो होते हैं और जो जेआर होते हैं वो आपस में बांट लेते हैं, तो वहाँ पे जेआर को थोड़ा कम काम करना पड़ता है। बेसिकली जो पेपर वर्क है वो तो ये पेपर वर्क काफ़ी, इसमें काफ़ी हेक्टिक होता है, काफ़ी सारे पेपर भरने होते हैं। तो अगर पीजी वहाँ पे है तो ये सारा का सारा काम कम हो जाता है। और एक इंपॉर्टेंट बाउंड बात है कि जो राउंड्स होते हैं ना, राउंड्स इतने इंपॉर्टेंट होते हैं कि राउंड्स पे ही ना प्रोफेसर्स और असिस्टेंट एसोसिएट प्रोफेसर आपको चीज़ें सिखाते हैं कि किस बीमारी को कैसे डायग्नोज किया जाता है, किस बीमारी का ट्रीटमेंट में क्या करते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो जो पेशेंट का जो बेड होता है बेड साइड पर ही आपको वो समझाते हैं सारी चीज़ें। तो ये जो मेडिसिन का जो वार्ड जो राउंड होते हैं ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है सीखने के लिए। नेक्स्ट क्या होता है, ओपीडी में क्या होता है भाई? तो ओपीडी में सिंपल होता है कि ओपीडी में बहुत सारे चैम्बर्स होते हैं मेडिकल कॉलेज में। वहाँ पे हर चैम्बर में आपकी जो जिस दिन जो यूनिट चलेगी वो मेडिसिन की पूरी टीम बैठेगी। उस टीम में प्रोफेसर होंगे, उस टीम में एसोसिएट प्रोफेसर होंगे, असिस्टेंट प्रोफेसर होंगे, एसआर होंगे, उसके बाद पीजी स्टूडेंट्स होंगे अगर वहाँ पे है, और आखिरी में जेआर होगा और इंटर्न होगा। तो वहाँ पे क्या करना होगा कि वहाँ पे आपको या तो देखो कुछ कुछ जब अगर आपको आपको काम नहीं आता है, आप पेशेंट उतना अच्छे से नहीं देख पाते हो, तो जो सीनियर्स होते हैं एसआर हो गए या प्रोफेसर, वो आपको पेशेंट देखना सिखाते हैं कि भाई पेशेंट को कैसे एग्जामिन किया जाता है, कैसे ट्रीट किया जाता है। और जब आप सीख जाते हैं तो आप इंडिपेंडेंटली भी वहाँ पे पेशेंट को देखते हैं और पेशेंट को ठीक करते हैं। तो इसलिए ओपीडी भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जहाँ पे कि आप बहुत सारे पेशेंट्स को एक सिंगल डे में देख पाते हो। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ आती है आपकी इमरजेंसी। तो इमरजेंसी में क्या होता है? तो इमरजेंसी में जैसा कि हमने पिछली वीडियो में किया था, जैसा कि इमरजेंसी मेडिसिन में होता था, सेम यहाँ पे भी वैसे ही होता है। यहाँ पे जो इमरजेंसी जो ड्यूटीज़ होती हैं वो डिवाइडेड होती हैं कि मतलब जिस यूनिट में जितने जेआर होते हैं उसी हिसाब से उनको ड्यूटी आवर्स दिए जाते हैं इमरजेंसी में। और होता क्या है कि अक्सर जो उनकी ड्यूटीज़ होती है ना वो सीनियर्स के साथ ही लगती हैं। जैसे कि जेआर अगर है तो जेआर के साथ एसआर होगा, और अगर उस कॉलेज में पीजी होती है तो वहाँ पे जो पीजी स्टूडेंट है एमडी एमएस करने वाला वो भी जेआर के साथ ड्यूटी करेगा। तो इससे क्या होता है ना, ड्यूटी काफ़ी कम हेक्टिक हो जाती है। आप पेशेंट भी देख लेते हो। सपोज करो आपको एक दो घंटे के लिए कहीं जाना है, कुछ खाना खाने जाना है, तो आप अपने पीजी को बोल गए एसआर को कि यार आप सर आप देख लेना, मैं जरा एक दो घंटे में खाना खा के आता हूँ। और वहाँ पे क्या होता है कि जब पूरी टीम होती है तो सडनली अगर कोई बहुत ज़्यादा सीवियर पेशेंट आ गया, जैसे कोई बस पलट गई, कुछ हो गया, तो वहाँ पे पूरी की पूरी टीम बहुत सारे पेशेंट को एक साथ संभाल लेती है। और इमरजेंसी ही ऐसी जगह है जहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट प्रोसीजर सीखते हैं, जो कि हमने लास्ट वीडियो में बात भी की थी, जैसे कि ब्लड ड्रॉ करना, इंट्रा कैथ लगाना, कैनुला लगाना, एसाइटिक टेपिंग एक्सेट्रा। तो अगर जो लोग वो पुरानी वीडियो नहीं देखें प्लीज़ उस वीडियो को जाके देख लीजिएगा, इस वीडियो के एंड में मैं उसका लिंक दे दूंगा। नेक्स्ट अब हम डिस्कस करते हैं कि भाई department of surgery, department of surgery में क्या क्या काम होता है। तो देखिए जो डिपार्टमेंट ऑफ सर्जरी में जो ज़्यादातर ड्यूटीज़ है ना वो मेडिसिन की तरह ही है। मतलब कि डिपार्टमेंट ऑफ सर्जरी में अगर आप जे आर हैं तो वहाँ भी आपको ओपीडी करनी पड़ेगी, आपको वार्ड ड्यूटी करनी पड़ेगी, राउंड्स देने होंगे, नोट्स डालने होंगे, पेपर वर्क करना पड़ेगा, और उसके साथ क्या कर रहे हैं आपको इमरजेंसी ड्यूटी भी लगेगी। सर्जरी वालों की भी इमरजेंसी ड्यूटी लगती है इमरजेंसी में। तो वो ड्यूटीज़ जनरली ऐसे होती है कि सपोज करो आपके यूनिट में मतलब मान के चलो अगर चार जे आर हैं तो एक जे आर को दे देगा, जिस दिन इमरजेंसी डे होगा सात से एक, एक करेगा ड्यूटी, फिर उसके बाद एक से आठ कोई दूसरा करेगा, फिर नाइट कोई और करेगा। तो वो इक्वली डिवाइड कर देते हैं, वो कॉलेज टू कॉलेज वेरी करता है, एचओडी सर डिसाइड करते हैं कि किसको क्या ड्यूटी देनी है, पर सबको इक्वली ही मिलती है, ऐसा कोई पार्शलिटी किसी के साथ नहीं की जाती है।
उसके बाद सर्जरी में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मेडिसिन में नहीं होती, यहाँ पे आपको ओटी में भी जाना होता है। ओटी मतलब ऑपरेशन थिएटर, क्योंकि भाई जनरल सर्जरी है तो उसमें ऑपरेशन तो होंगे ही। तो वहाँ जनरली क्या करना पड़ता है, वहाँ जो जेआर होता है वो जनरली ऑपरेशन में हेल्प करता है किसको, सीनियर्स को, मतलब कि एसआर को, पीजी स्टूडेंट्स को या प्रोफेसर को। तो क्योंकि एक सर्जरी ना एक अकेला आदमी नहीं कर सकता, उसमें हेल्प के लिए काफ़ी लोग चाहिए होते हैं, दो तीन लोग चाहिए होते हैं, नर्स चाहिए होती है, तो ये जेआर उसमें हेल्प करते हैं। और जब आपको थोड़े दिन खो जाते हैं ना जनरल सर्जरी में काम करते करते, तो आपके सीनियर्स आपको ना छोटे छोटे ऑपरेशन करना भी सिखाते हैं, जैसे कि हाइड्रोसील। अक्सर जो जेआर होते हैं उनको हाइड्रोसील करना सिखा दिया जाता है, जो भी सर्जरी में जेआरशिप करता है वो हाइड्रोसील करना सीख ही जाता है। फिर अगर कोई एब्सेस हो गया, एब्सेस जिसको आप फोड़ा फुंसी बोलते हैं, उनको ड्रेन करना, कोई सिबेसियस कोई सिबेसियस सिस्ट होती है तो सिस्ट जो होता है उसको ड्रेन करना, ओके, स्टिचेस लगाना, ठीक है, स्टिचेस लगाना भी वहाँ पे सीखते हैं। तो बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि आप जनरल सर्जरी में काफ़ी सारी चीज़ सीख सीख जाते हैं। तो ओवरऑल आपको छोटे मोटे ऑपरेशन भी सिखा दिए जाते हैं और आपको कैसे जनरल सर्जरी की बीमारियों को ट्रीट करना है, डायग्नोज करना है, वो भी सिखा दिया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं डिपार्टमेंट ऑफ ऑर्थोपेडिक्स। तो ये मेरा ही डिपार्टमेंट है। इसमें भी क्या होता है, इसमें ओपीडी भी करनी पड़ेगी जेआर को, वार्ड भी करना पड़ेगा जेआर को, इमरजेंसी ड्यूटीज़ भी करनी पड़ेगी जेआर को, ओके। और यहाँ भी ओटी में, ऑपरेशन थिएटर में जेआर को जाना होगा। पर देखिए हम लोग ऑर्थोपेडिक्स में जो जेआर होता है ना, उसको हम बहुत ज़्यादा ऑपरेशन करना नहीं सिखा पाते, क्योंकि ऑर्थो के जो स्पेश जो ऑपरेशन होते हैं ऑपरेशन होते हैं ना थोड़े स्पेशलाइज्ड होते हैं, वो या तो पीजी ही करते हैं या एसआर करेंगे या प्रोफेसर। जेआर को जनरली किसी भी कॉलेज में ऑर्थो के ऑपरेशन नहीं दिए जाते, वो बस असिस्ट ही करता है, आपको हेल्प करेगा ऑपरेशन में। हाँ, ऑर्थोपेडिक्स में जो जेआर को मेन चीज़ सिखाई जाती है वो है प्लास्टर लगाना। प्लास्टर लगाना एक बहुत इंपॉर्टेंट, प्लास्टर लगाना एक आर्ट है। तो जो प्लास्टर जो होता है वो हम लोग जेआर को एकदम पूरा ट्रेंड कर देते हैं प्लास्टर में। मतलब मैं जब पीजी करता था तो मेरे साथ जो जेआर था उसका नाम मुकेश था, बहुत ही अच्छा लड़का था, और मुकेश और मैं मिलके काफ़ी अच्छा अच्छा काम करते थे, खूब सारे प्लास्टर लगाते थे। मतलब मुकेश बहुत ही अच्छा प्लास्टर लगाता है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। तो इसलिए हम लोग अपने, और जब हम हमारी ड्यूटी होती थी तो हम लोग तो काफ़ी कम थे हमारे कॉलेज में, तो ओपीडी मैं भी देखता था, मेरा जेआर मुकेश भी देखता था, फिर हम लोग वार्ड भी साथ में देखते थे, उसके बाद इमरजेंसी ड्यूटी भी आधी आधी बांट लेते थे। तो इस तरीके से काम थोड़ा कम हेक्टिक हो जाता था। नेक्स्ट है आपका department of obs and gynae, जिसको बोलते हैं महिला का डिपार्टमेंट। तो इसमें देखिए, इसमें भी ओपीडी करनी पड़ेगी जेआर को, उसके बाद वार्ड भी करना पड़ेगा, सब कुछ राउंड देना, सारे के सारे नोट्स डालना, पेपर वर्क, उसके बाद इमरजेंसी ड्यूटी भी करनी पड़ेगी इसमें, जिस दिन इमरजेंसी का डे आएगा। इसमें भी ऑपरेशन थिएटर के अंदर जाना होगा। और इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जानी होती है, लेबर रूम। तो लेबर रूम क्या होता है, देखो जो गायनेकोलॉजी और ऑब्स्टेट्रिक डिपार्टमेंट होता है ना, इसमें जो प्रेग्नेंट लेडी आती है तो उनकी जो डिलीवरी होती है वो लेबर रूम में होती है, अगर नॉर्मल डिलीवरी। बट अगर किसी का ऑपरेशन से बच्चा निकलता है तो वो ओटी में होता है। तो जेआर को क्या करते हैं, जेआर की ड्यूटी हर जगह रहती है, तो जिस दिन लेबर रूम ड्यूटी है उस दिन लेबर रूम में रहेगा। लेबर रूम में क्या होता है, नॉर्मल डिलीवरी होती है। तो जो भी जेआरशिप करता है ना ऑब्स्टेटिक्स एंड गायनेकोलॉजी में, उसको नॉर्मल डिलीवरी में तो पूरा ट्रेंड कर दिया जाता है। मतलब जो भी जेआर ऑप्स या गायनी में अपनी जेआरशिप कर रखा है वो नॉर्मल डिलीवरी करना तो पक्का जानता है। और कुछ जो स्मार्ट जेआर होते हैं, जो कि तेज होते हैं, जिनको काम सीखने की ललक होती है, वो तो ऑपरेशन भी करना सीख जाते हैं, सीजरियन सेक्शन करना सीख भी जाते हैं। और फिर अपने पेरीफेरी में, गाँव में, देखिए शहर में तो उतना सीजरियन सेक्शन करने का उनको मौका मिलेगा नहीं, बट अगर वो छोटे विलेज वगैरह में जाते हैं या छोटे कस्बों में प्रैक्टिस करते हैं तो वहाँ वो आराम से गायनी के ऑपरेशन कर भी लेते हैं। उनको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है, शायद मैं भूल रहा हूँ, एक या दो साल काम करने पर तो वो लोग गायनी का काफ़ी सारा काम कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका डिपार्टमेंट ऑफ पेडियाट्रिक्स, बच्चों का। तो बच्चों के डिपार्टमेंट में तो तीन ही चीज़ होंगी। एक तो जैसे कि मेडिसिन में था, ओपीडी करनी पड़ेगी, वहाँ पे सीनियर्स के साथ बैठ के आपको वार्ड में सारा काम देखना पड़ेगा, राउंड देना पड़ेगा, प्रोसीजर देखने पड़ेंगे, पेपर वर्क करना पड़ेगा और इमरजेंसी ड्यूटी के दिन इमरजेंसी भी देखनी पड़ेगी। तो काम सारा का सारा वही है, राउंड्स, प्रोसीजर, पेपर वर्क। इसमें कोई, ये बिल्कुल मेडिसिन जैसे ही होता है, बस मेडिसिन में एडल्ट का होता है, इसमें बच्चों का होता है। नेक्स्ट है डिपार्टमेंट ऑफ डर्मेटोलॉजी, चमड़े का विभाग जो है स्किन का। तो उसमें क्या होता है, उसमें तो दो ही चीज़ रहती हैं। डर्मेटोलॉजी में जनरली इमरजेंसीज नहीं होती, क्योंकि डर्मेटोलॉजी में इमरजेंसी के केसेस उतने नहीं आते हैं। कभी कभार अगर एक आध केस आता भी है तो हम लोग क्या है कि जो भी ड्यूटी पे डॉक्टर होता है, जो इमरजेंसी में होता है वही देख लेता है, या फिर डर्मेटोलॉजी के जेआर को या एसआर को या पीजी को फ़ोन करके बुला लेता है, तो वो लोग ऑन कॉल रहते हैं। तो डर्मेटोलॉजी में बेसिकली ओपीडी देखनी होती है और वार्ड देखना होता है। ओपीडी में वही पेशेंट आते हैं, स्किन डिजीज़ के पेशेंट, वो देखने होते हैं। अगर दो तीन चार पेशेंट एडमिट करने पड़े तो उनको वार्ड में सारा काम देखना होता है। वही उनका पेपर वर्क हो गया, उनके प्रोसीजर हो गए, क्या दवाइयाँ चल रही हैं, प्रोफेसर क्या बोल के गया, क्या करना है क्या नहीं करना है, वो सारा काम करना होता है। अब उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ एनेस्थेसिया, बेहोशी वाला। तो देखिए जहाँ ऑपरेशन होते हैं मेडिकल कॉलेज में, अस्पताल में, वहाँ बेहोशी तो देनी ही होती है। तो जो एनेस्थेसिया में जो ड्यूटी होती है बेसिकली वो तो ओटी के अंदर ही होती है, क्योंकि एनेस्थेसिया में ओपीडी जैसी कोई चीज़ नहीं होती, तो ओटी में ही होती है। और वो ओटी जो होता है वो नॉर्मल ओटी भी हो सकता है या वो इमरजेंसी ओटी भी हो सकता है। तो वो एचओडी जो होते हैं डिपार्टमेंट के, वो बताते हैं किसको क्या ड्यूटी करनी है। पर एनेस्थेसिया में काम करने का फ़ायदा क्या है, देखो अगर आप एनेस्थेसिया में जे जो भी जेआर करता है ना, तो वो बड़े आराम से उसको ना एनेस्थेसिया देना सिखाया जाता है। मतलब कोई भी जेआर जो कि एनेस्थेसिया में जेआरशिप किया है वो एनेस्थेसिया दे ही लेता है। अब एनेस्थेसिया बहुत टाइप के होते हैं, एक होता है जनरल एनेस्थेसिया होता है, एक होता है स्पाइनल होता है। ये आप जब MBBS में जाएंगे ना तब आप सीखेंगे स्पाइनल एनेस्थेसिया होता है। तो ये जितने भी एनेस्थेसिया है ना जनरली जेआर को सिखाई दिए जाते हैं और वो बड़े आसानी से सीख भी जाता है और बाद में उसको सर्टिफिकेट भी दिया जाता है ये सीखने के बाद कि इसने इतने दिन एनेस्थेसिया में एज अ जेआर काम किया, तो वो काफ़ी जगहों पर काम कर पाता है एनेस्थेसिया का। नेक्स्ट, अब अभी तक जो हम हमारे डिपार्टमेंट थे उनमें थोड़ा हेक्टिक काम होता है। मेडिकल कॉलेज या हॉस्पिटल में कुछ ऐसे भी डिपार्टमेंट हैं जहाँ पे कि उतना हेक्टिक काम नहीं होता। अब वो कौन कौन से डिपार्टमेंट हैं, तो उनमें है एक तो डिपार्टमेंट ऑफ पैथोलॉजी। पैथोलॉजी जिसमें कि आपकी जो खून है, पेशाब है, उस सब की जांचें होती हैं। डिपार्टमेंट ऑफ रेडियोलॉजी जिसमें कि एक्सरे होता है, एमआरआई, सीटी स्कैन होता है। फिर डिपार्टमेंट ऑफ रेडियोथेरेपी जिसमें कैंसर के लिए रेडियोथेरेपी दी जाती है। उसके बाद है डिपार्टमेंट ऑफ लेबोरेटरी, इसमें लैब का काम है। उसके बाद है ब्लड बैंक, और भी एक दो डिपार्टमेंट है। तो ये जो डिपार्टमेंट है ना, इनमें जनरली नाइन टू फाइव वाला ही काम होता है। किसी किसी में किसी किसी डिपार्टमेंट में नाइट ड्यूटी होती है, वो भी उतनी हेक्टिक नहीं होती। तो इसमें तो बड़े आराम से, और जनरली इसमें पेपर वर्क ही होता है, कोई बहुत ज़्यादा काम नहीं होता। ज़्यादा ज़्यादा ब्लड ड्रॉ करना पड़ेगा और मशीन्स की रीडिंग देखनी होगी, उससे ज़्यादा कोई काम नहीं होता। इनमें असिस्टेंट होते हैं, वही सारा काम कर देते हैं। तो ये सारी की सारी ब्रांचेज में काफ़ी लाइट वर्क होता है, बेसिकली पेपर वर्क होता है। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thanks for watching my video.